Gurukulprep daily podcast पाँच जुलाई। Daily Update एक, नियुक्ति। Doctor B N Gangadhar National Medical Commission के अध्यक्ष नियुक्त। कैबिनेट Appointment Committee ने Dr. B.N. Gangadhar को एनएमसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है। डॉक्टर संजय बिहारी और डॉक्टर अनिल डी क्रूज को भी प्रमुख पदों पर नियुक्त किया गया है। Daily Update दो, रक्षा। पूर्व R&AW प्रमुख राजिंदर खन्ना नए अतिरिक्त एनएसए नियुक्त। राजिंदर खन्ना को अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार एनएसए के रूप में पदोन्नत किया गया है। टीवी रविचंद्रन और पवन कपूर को नए उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नामित किया गया है। Daily Update तीन, अंतर्राष्ट्रीय। Hungary ने EU Council की घूर्णन अध्यक्षता संभाली। Hungary ने छह महीने के लिए अध्यक्षता संभाली है, जिसमें ईयू प्रतिस्पर्धात्मकता बढ़ाने और अन्य प्रमुख प्राथमिकताओं पर ध्यान केंद्रित किया गया है। Daily Update चार, विविध। Puma India ने Riyan Parag और Nitish Kumar Reddy को ब्रांड एम्बेसडर बनाया। इन प्रतिभाशाली क्रिकेटरों को उनके उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए Puma India ने साइन किया है। Daily Update पाँच, श्रद्धांजलि। वयोवृद्ध अभिनेत्री स्मृति बिस्वास का सौ वर्ष की आयु में निधन। हिंदी, मराठी और बंगाली फिल्मों में अपनी भूमिकाओं के लिए प्रसिद्ध स्मृति बिस्वास का नासिक, महाराष्ट्र में निधन हो गया। Daily Update छह, योजनाएं और समिति। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने निर्माण पोर्टल लॉन्च किया। ये पोर्टल यूपीएससी परीक्षा प्रतिभागियों को एक लाख रुपए प्रदान करता है, जिसे कोल इंडिया लिमिटेड की सीएसआर पहल के तहत समर्थन प्राप्त है। Daily Update सात, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। इसरो का आदित्य एल एक ने पहला हेलो ऑर्बिट पूरा किया। आदित्य एल एक अंतरिक्ष यान ने सूर्य पृथ्वी लैग्रेंज बिंदु एक के चारों ओर अपनी पहली हेलो कक्षा सफलतापूर्वक पूरी की। Daily Update आठ, खेल। भारत ने Jordan में यू तेईस एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में दबदबा बनाया। भारतीय पहलवानों ने चैंपियनशिप में आठ पदक जीते, जिसमें चार स्वर्ण पदक शामिल हैं। Daily Update नौ, राज्य। उड़ीसा एचसी के न्यायमूर्ति सारंगी झारखंड एचसी के सीजे नियुक्त। न्यायमूर्ति बी आर सारंगी को झारखंड उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है और वे पाँच जुलाई को शपथ लेंगे। Daily Update दस, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। भारत 21 जुलाई से नई दिल्ली में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी सत्र की मेजबानी करेगा। ये छियालीसवां सत्र भारत मंडपम में आयोजित होगा, जिसमें एक सौ पचानवे देशों से 2,500 से अधिक प्रतिभागी भाग लेंगे।